नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Sarna dharma code होगा लागू, हिमंत बिस्वा शर्मा का ऐलान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 4 नवंबर को होने वाले कार्यक्रम को लेकर तैयारी बैठक करने पहुंचे असम के मुख्यमंत्री व Jharkhand प्रदेश भाजपा सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि इस बार पूरे Jharkhand में विशेष नजर कोल्हान पर है। कोल्हान हर हाल में जीतना है। कोल्हान की सभी सीटों पर भाजपा गठबंधन की स्थिति बहुत अच्छी है। उन्होंने कहा है कि दूसरे दल के बड़े नेता हमारे साथ खड़े हैं। कुछ नाराज नेताओं को मना लिया गया है। इसमें जगन्नाथपुर से मंगल और जयपाल गुरुचरण नायक ने नाम वापसी कर लिया है। इसलिए Jharkhand में भाजपा की सरकार कोल्हान के सहयोग से ही बनेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 4 नवंबर को टाटा कॉलेज मैदान चाईबासा में चुनावी कार्यक्रम को संबोधित करेंगे। इस बार बदलाव जरूर होगा। उन्होंने आगे कहा, प्रधानमंत्री आपसे अपील करने आते हैं, जनता को बदलाव लाना है। प्रधानमंत्री सेवक हैं, जनता मालिक है। भाजपा की सरकार बनी तो मुख्यमंत्री शपथ लेने के पहले दिन ही सीजीएल का परीक्षा रद्द करेगा, वह गोगो दीदी योजना शुरू करेगा। वहीं राज्य में भाजपा मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं ला रही है। वहीं एक सवाल के जवाब में हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि आठवीं अनुसूची में हो भाषा को दर्जा देने के लिए भारत सरकार गंभीर है और जल्द ही इस पर निर्णय लिया जाएगा। पिछले दिनों ही गृह मंत्री के साथ आदिवासी भाइयों की मुलाकात हुई है। Sarna dharma code को खत्म करने वाली पार्टी कांग्रेस है। Jharkhand में भाजपा की सरकार बनते ही sarna dharma code को भी लागू कर दिया जाएगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने राज्यवासियों को दी दीपावली की शुभकामनाएं। मुख्यमंत्री Hemant Soren और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन बुधवार को पुराने विधानसभा के समीप शिव मंदिर पहुंचे। शिव मंदिर में सीएम के साथ कल्पना सोरेन ने शिव परिचर्चा में भाग लिया। इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि पर्व त्योहार का मौका है, ऐसे में देश के विभिन्न जगहों पर लगातार धार्मिक अनुष्ठान हो रहे हैं और वह रांची के इस पवित्र स्थल पर आज पहुंचे हैं। मुख्यमंत्री ने इस विशेष मौके पर राज्यवासियों को दीपावली की शुभकामनाएं दी है। गढ़वा से प्रधानाध्यापक पाँच हजार रिश्वत लेते गिरफ्तार। एसीबी की टीम ने बुधवार को कार्रवाई करते हुए राजकीय मध्य विद्यालय नगर उटारी के हेडमास्टर अनिल कुमार विश्वकर्मा को पाँच हजार रुपये रिश्वत लेते रंगे हाथ पकड़ा है। यह कार्रवाई विद्यालय प्रबंधन समिति के अध्यक्ष की शिकायत पर की गई। यह जानकारी एसीबी के पुलिस अधीक्षक ने विज्ञप्ति जारी कर दी है। गिरफ्तारी के बाद एसीबी की टीम गिरफ्तार हेडमास्टर को पलामू कार्यालय ले गई। एसीबी की ओर से जारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि स्कूल प्रबंधन समिति के अध्यक्ष ने शिकायत की थी कि सितंबर महीने का एमडीएम मद की राशि की निकासी के लिए हेडमास्टर की ओर से पाँच हजार रुपये की मांग की जा रही है। Hemant Soren का नामांकन रद्द करने की उठी मांग। बरहेट से भाजपा प्रत्याशी गामालियम हेम्ब्रम ने निर्वाची पदाधिकारी से झामुमो प्रत्याशी Hemant Soren का नामांकन रद्द करने को लेकर शिकायत की है। उन्होंने आरोप लगाया है कि Hemant Soren ने 2019 के विधानसभा चुनाव में अपनी उम्र 42 साल बताई थी। इस बार नामांकन के समय 24 अक्टूबर 2024 को दाखिल अपने शपथ पत्र में उम्र उनचास साल बताई है।
उनका कहना है कि किसी व्यक्ति की उम्र पाँच साल में सात वर्ष कैसे बढ़ जा सकती है। गमालियन ने आरोप लगाया है कि 2019 में हेमंत सोरेन ने नामांकन फॉर्म में सिर्फ दो जमीन के बारे में घोषणा की थी। उक्त दोनों जमीन 2006 से 8 के बीच खरीदी गई थी। वहीं 2024 में 23 प्लॉट का उल्लेख किया गया है। उक्त प्लॉट भी 2006 से 8 तक के हैं। जब 23 प्लॉट पूर्व में खरीदे गए थे तो इसकी घोषणा 2019 के विधानसभा चुनाव में क्यों नहीं की गई थी। भाजपा को आदिवासियों दलितों से परेशानी क्यों? मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट के जरिए देवघर एसपी को हटाए जाने से संबंधित चुनाव आयोग के निर्देश के आलोक में सवाल उठाया है। उन्होंने बुधवार को लिखा है कि दलित आईएएस अफसर को हटाया गया, लगातार परेशान किया गया। अब आदिवासी आईपीएस अफसर को लगातार परेशान किया जा रहा है। आखिर क्यों दलितों आदिवासियों से भाजपा को इतनी परेशानी है? भारत निर्वाचन आयोग ने Jharkhand सरकार को देवघर के पुलिस अधीक्षक अजीत पित्तर डुगडुग को हटाने का निर्देश दिया है। आयोग ने राज्य सरकार को पत्र लिखकर देवघर एसपी के पद पर पदस्थापित करने के लिए तीन आईपीएस अधिकारियों के नाम का पैनल मांगा है। इससे पहले लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान भी उन्हें देवघर से ही निर्वाचन आयोग ने चुनाव कार्य से हटाया था। उन पर एक दल विशेष के पक्ष में काम करने के आरोप पर कार्रवाई की गई थी। लोकसभा चुनाव के बाद फिर से उनकी पदस्थापना देवघर में की गई है। रांची के नामकुम के निजी स्कूल में छापा, 1.15 करोड़ रुपए जब्त। रांची पुलिस ने बुधवार को नामकुम के डीजी गोयनका स्कूल में छापेमारी कर 1.15 करोड़ रुपए जब्त किए हैं। मामले में पुलिस स्कूल के अध्यक्ष सह जमीन कारोबारी मदन सिंह को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। पुलिस को अंदेशा है कि Jharkhand विधानसभा चुनाव में इस्तेमाल के लिए उक्त पैसा जमा किए गए थे। पुलिस ने नामकुम थाने में आदर्श आचार संहिता उल्लंघन की प्राथमिकी भी दर्ज की है। हालाँकि प्रारंभिक पूछताछ में मदन सिंह ने बताया है कि उन्होंने एक जमीन बेची थी, उक्त रुपए उसी के हैं। इस पर पुलिस ने उन्हें सबूत मांगा है। रांची एसएसपी को गुप्त सूचना मिली थी कि Jharkhand विधानसभा चुनाव को प्रभावित करने के लिए डीजी गोयनका स्कूल में भारी मात्रा में नकद पैसे रखे गए हैं। मोदी सरकार चावल दे रही और हेमंत सरकार झोला, भाजपा। असम के सीएम और भाजपा के प्रदेश सह प्रभारी हिमंत बिस्वा सरमा बुधवार को बरकट्टा पहुँचे और कहा है कि इस बार Jharkhand में भाजपा की सरकार बनेगी। बरकट्टा विधानसभा क्षेत्र में तीन नवंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की जनसभा प्रस्तावित है। उनके आगमन को लेकर वे कार्यक्रम स्थल का जायजा लेने पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के साथ हेलीकॉप्टर से बरकट्टा पहुँचे थे। उन्होंने स्थानीय भाजपा कार्यकर्ताओं से मुलाकात कर चुनाव जीतने का मंत्र दिया। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार चावल दे रही है और हेमंत सरकार केवल झोला दे रही है। मैया योजना पर उन्होंने कहा है कि वृद्धा पेंशन बंद कर दिया गया और मैया को पैसा दे रही है। इस तरह सास बहू में लड़ाई करवा दिया है।
गुमला पुलिस झांगुर गुट के खिलाफ चलाया ऑपरेशन। गुमला पुलिस Jharkhand जगुआर और एसएसबी के जवानों ने बुधवार को जिले के बिष्णुपुर थाना क्षेत्र के तेंदार नावाटोली, भौरागनी, देवरागनी के घनघोर जंगल इलाके में झांगुर गुट के सुप्रीमो रामदेव उरांव और उसके दस्ता के खिलाफ सघन अभियान चलाया है। इस अभियान में पुलिस ने देवरांगनी जंगल से झांगुर गुट के अपराधियों द्वारा दैनिक उपयोग में लाए जाने वाले सामग्री, कंबल, तिरपाल व अन्य आपत्तिजनक सामान बरामद की है। जानकारी के मुताबिक गुमला एसपी शंभू कुमार सिंह को सूचना मिली थी कि झांगुर गुट के सुप्रीमो रामदेव उरांव और उसके दस्ता के सदस्य दहशत फैलाने के उद्देश्य से हथियारों के साथ बिष्णुपुर थाना क्षेत्र के तेंद्रा, नावाटोली, भौरांगनी, देवरांगनी के आसपास के क्षेत्र में घूम रहे हैं। पद्मश्री मुकुंद नायक की तबीयत बिगड़ी, अस्पताल में भर्ती। Jharkhand के नामचीन लोक कलाकार पद्मश्री मुकुंद नायक को तबीयत बिगड़ने के बाद राजधानी के पारस अस्पताल में भर्ती कराया गया है। यह जानकारी मुकुंद नायक के पुत्र लोक कलाकार नंदलाल नायक ने दी है। उन्होंने बताया है कि उनके पिता को चिकित्सकों ने दिल्ली ले जाने की सलाह दी है। शुभचिंतकों ने पद्मश्री मुकुंद नायक से शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। बता दें, पद्मश्री मुकुंद नायक के पुत्र नंदलाल नायक ने जानकारी दी है कि उनके पिता के शरीर के ऊपरी और निचले हिस्से से काम करना बंद कर दिया है। उन्हें स्पाइन सर्जरी की समस्या है। डॉक्टरों ने तत्काल सर्जरी की आवश्यकता बताई है। इसके लिए चिकित्सकों ने दिल्ली ले जाने की सलाह दी है। उन्हें दिल्ली के मैक्स अस्पताल में ले जाने की तैयारी की जा रही है। वोटर लिस्ट में नाम है तो वोटर आईडी के अलावा बारह दस्तावेज से कर सकेंगे वोट। Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि किसी वोटर का नाम मतदाता सूची में है तो वह वोटर आईडी कार्ड दिखाकर मतदान कर सकता है। इसके अलावा चुनाव आयोग द्वारा चिन्हित अन्य बारह पहचान पत्रों में से किसी एक दस्तावेज को दिखाकर वोटिंग कर सकता है। इन दस्तावेजों में आधार कार्ड, पैन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस समेत अन्य शामिल हैं। उन्होंने मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों से इसके लिए जागरूकता फैलाने की अपील भी की है ताकि कोई मतदाता अपने मताधिकार के प्रयोग से वंचित नहीं रह जाए। वे बुधवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में मान्यता प्राप्त पार्टियों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक कर रहे थे। बता दें, Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कहा है कि सभी मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल विधानसभा चुनाव 2024 में आदर्श चुनाव आचार संहिता का अनुपालन करते हुए प्रचार प्रसार करेंगे। Jharkhand में अब तक 121 करोड़ जब्त। Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि राज्य में विधानसभा चुनाव के लिए आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू होने के बाद से अब तक 121.14 करोड़ के अवैध सामान और कैश जब्त किए गए हैं। खूंटी जिला तीन करोड़ से अधिक की जब्ती के साथ राज्य में पहले स्थान पर है। वे बुधवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे।
Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि 2019 के Jharkhand विधानसभा चुनाव से इस बार अधिक प्रत्याशी चुनाव मैदान में हैं। इन बड़े प्रत्याशियों के लिए निर्वाचन आयोग के पास पर्याप्त ईवीएम है। निष्पक्ष और शांतिपूर्ण मतदान की पूरी तैयारी है। पहले चरण के चुनाव के लिए बुधवार को नाम वापसी की प्रक्रिया पूरी हो गई है। वहीं दूसरे चरण के मतदान के लिए स्क्रूटनी की गई। कुछ जिलों में प्रत्याशियों को नोटिस देकर सुबह ग्यारह बजे बुलाया गया था। Hemant Soren हताश, सरकार जाने का डर, बाबूलाल मरांडी। भाजपा के मीडिया सेंटर का बुधवार को अरगोड़ा चौक के निकट मोहन कॉम्प्लेक्स में प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने उद्घाटन किया। इस अवसर पर कार्यकारी अध्यक्ष डॉक्टर रविंद्र राय और केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ भी उपस्थित थे। मरांडी ने कहा है कि Hemant Soren हताशा में हैं, उन्हें इस बात का आभास हो चुका है कि उनकी सरकार जा रही है। मरांडी ने कहा है कि पंच प्रण भाजपा की प्रतिबद्धता है, सरकार बनने पर इसे हर हाल में लागू किया जाएगा। गोगो दीदी योजना भी लागू की जाएगी। हेमंत सरकार की तरह भाजपा का यह चुनावी एजेंडा नहीं है। हेमंत सरकार चुनाव आने पर महिलाओं को एक हजार रुपये महीने देने शुरू की है। उन्होंने कहा है कि भाजपा की गोगो दीदी योजना के तहत प्रति महीना इक्कीस सौ रुपये देने की घोषणा करने पर झामुमो ने इसे बढ़ाकर पच्चीस सौ रुपये करने का ऐलान कर दिया है। अब Hemant Soren चुनावी सभा में महिलाओं को हर साल एक लाख रुपए देने की बात कह रहे हैं। Hemant Soren इस मामले में खुद ही स्पष्ट नहीं है कि वह क्या करेंगे। ऐसे में आम लोग उन पर भरोसा नहीं कर पाएंगे। धन्यवाद।